नरुपिय की कीमत की चिन्ता है उन्हें अगर चिन्ता है तो खुर्सी बचाने के कारकमों की चिन्ता है खुर्सी बचाने के तौर तरीके क्या हो उसी में वो डूबे हुए है और इसी के कारण आज देश के लिए वो कुछ सोच पाएंगे डॉलर के सामने रुपिया ताकत के साथ खड़ा हो इसके लिए कोई योजना कर पाएंगे ये तो कुछ नजर नहीं आ रहा है पिछले तीन महेने में जिस तेजी से रुपिय की कीमत तूटती गई है गिरावट आई है और दूसरी तरफ तीन महेने में सरकार की तरफ से एग भी कदम लिया गया हो ऐसे कोई संकित नजर नहीं आ रहे है और तब जाकर के देश को चिंता होना बहुत स्वाभाविक है और एक बार रुपिया गिरता चला जा रहा हो गिरता चला जा रहा हो तो दुनिया की आर्थिक शक्तियां इसका भरपूर फायदा उठाती है उसको भी रोकने में दिल्ल की सरकार पूरी तरह विफल गई है पिछले पांच साल से लगातार हम सुनते आये हैं झाल स्ट्च्छक झाल में डिल्ल